नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Teacher's Solution के यूट्यूब चैनल पे। बात करेंगे हम आज हम टीचर टीचिंग एंड टेक्नोलॉजी की, जो कि आपका BEd 1st Year का पेपर है, जो कि MSU यूनिवर्सिटी का पेपर है, यानी कि Maa Shakumbhari देवी यूनिवर्सिटी का BEd 1st Year के जो कि आपके पेपर चल रहे हैं अभी फ़िलहाल। तो ये इसका पेपर है जो कि BEd 1st Year का है। एक चीज़ और बता दूं कि बच्चों की कमेंट आ रही है सर, जैसे कि मैं ये MSU के पेपर बता रहा हूँ BEd 1st Year के जो अभी रिसेंटली चल रहे हैं, तो मैं ये कह रहा हूँ कि जो भी ccsu यूनिवर्सिटी के बच्चे हैं BEd 1st Year के, वो इन पेपर को जरूर देख के जाए, क्योंकि एक दो क्वेश्चन आपका इसमें से भी आ सकता है, ठीक है। लेकिन कुछ कमेंट आ रही हैं कि सर जो MSU का BEd 2nd Year के पेपर हैं उनको भी बता दीजिए। देखो ये बात मैं क्लियर कर देता हूँ क्योंकि काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ गई हैं, तो इसलिए मैं क्लियर कर देता हूँ कि जो MSU यूनिवर्सिटी अभी Maa Shakumbhari University है उसमें अभी सिर्फ BEd 1st Year ही है, ठीक है, क्योंकि नई न्यू यूनिवर्सिटी है, नई यूनिवर्सिटी है, तो अभी उसमें सिर्फ BEd 1st Year ही है, BEd 2nd Year उसमें नहीं है। तो ओनली वहाँ पे जो पेपर चल रहे हैं वो BEd 1st Year के चल रहे हैं, ठीक है। तो थोड़ा बहुत और रिलेट भी है, मतलब MS यूनिवर्सिटी यानी कि Maa Shakumbhari University थोड़ी बहुत रिलेट भी है ccsu यूनिवर्सिटी से, तो इसलिए एग्जाम पैटर्न, एग्जाम के क्वेश्चंस बिल्कुल इनके सेम मिलते हैं। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ आज जो हमारा पेपर है वो टीचर टीचिंग एंड टेक्नोलॉजी का है, यानी कि ये आपका फोर्थ पेपर है। चार पेपर मैं लाया था और चारों के चारों मैंने दिखा दिए और चार के चार ही अभी हुए हैं वहाँ पर, है ना। दो पेपर रहेंगे पैडागोजी के, वो 14 और 16 को होंगे, तो जैसे ही वो मुझे मिलेंगे वो भी मैं आपको दिखा दूंगा, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं जो कि आपका कोड रहता है ई एक सौ चार, जो कि आपका teacher teacher teaching and technology का रहता है। बात करेंगे सेक्शन ए की। सबसे पहले सेक्शन ए की बात करते हैं। आपका ये 80 नंबर का पेपर है और 3 घंटे इसमें दिए गए थे, आपको भी बिल्कुल ऐसे मिलेंगे और एग्जाम पैटर्न भी फर्स्ट ईयर वालों को बिल्कुल यही सेम रहने वाला है। बात करेंगे सेक्शन ए की। सेक्शन ए में आपके लॉन्ग क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। तो चलिए देखते हैं कि टीचर टीचिंग एंड टेक्नोलॉजी में यानी कि ट्रिपल टी वाले पेपर में आपके कौन-कौन से लॉन्ग क्वेश्चन इसमें देखने को आए थे। सबसे पहले बात करते हैं पहले लॉन्ग क्वेश्चन की, जो कि आप देख सकते हैं, शैक्षिक तकनीकी के प्रत्यय की संक्षिप्त विवेचना कीजिए, आधुनिक शैक्षिक अभ्यास में इसके महत्व एवं आवश्यकता की व्याख्या कीजिए, ठीक है। तो ये लॉन्ग क्वेश्चन आपका इसमें आया था। Discuss in brief the concept of educational technology, explain its need and importance in modern educational practice. तो ये लॉन्ग क्वेश्चन इसमें आया था। आगे बात करते हैं लॉन्ग क्वेश्चन जो सेकंड नंबर का है वो है ये कि शैक्षिक मूल्यांकन की कौन-कौन सी विधियां हैं, किन्हीं दो विधियों की विस्तृत व्याख्या कीजिए, ठीक है। What are the methods of teacher evaluation, discuss any two methods in detail. तो ये इसमें सेकंड लॉन्ग क्वेश्चन था। थर्ड लॉन्ग क्वेश्चन की बात करते हैं। लॉन्ग क्वेश्चन थर्ड की बात करते हैं कि एडगर डेल के अनुभव त्रिकोण की विस्तृत व्याख्या करिए तथा शिक्षा में इसके महत्व की व्याख्या कीजिए, ठीक है। एडगर डेल का आया था लॉन्ग क्वेश्चन जो कि मैंने बताया भी था, तो आप देख सकते हैं explain the detail in Edgar Dale cone of experience and its the importance in educational system. तो ये इसमें थर्ड लॉन्ग क्वेश्चन इसमें आया था।
चौथे लॉन्ग क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका ये आया है कि शिक्षण अधिगम प्रबंधन से आप क्या समझते हैं, स्पष्ट कीजिए। शिक्षण अधिगम व्यवस्था के विभिन्न सोपानों को समझाइए। What do you understand by the managing teaching learning, explain explain the steps of managing teaching learning. तो ये इसमें आपका लॉन्ग क्वेश्चन था। नेक्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन की बात करते हैं, वो आपका ये है कि शिक्षण व्यूह रचना से आप क्या समझते हैं, व्याख्यान व्यूह रचना को समझाइए, व्याख्यान व्यूह रचना के गुण दोष बताइए तथा प्रयोग करते समय सावधानियों का वर्णन कीजिए। तो इसमें ये नेक्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन था, ठीक है। What do you understand by the teaching strategy, explain the lecture strategy, describe the merits and demerits and precautions while using a lecture strategy, ठीक है। तो ये इसमें लॉन्ग क्वेश्चन था। नेक्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका लास्ट लॉन्ग क्वेश्चन है, वो आपका ये था कि क्रियात्मक अनुसंधान से आप क्या तात्पर्य है, इसका विभिन्न सोपानों का विस्तृत वर्णन कीजिए। What do you mean by the action research, describe its various steps in detail. तो ये आपका इसका लॉन्ग क्वेश्चन था जो कि इसका लास्ट लॉन्ग क्वेश्चन था। बात करेंगे सेक्शन बी की। सेक्शन बी की अगर बात करें तो उसमें आपके शॉर्ट टाइप क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न आपके इसमें पूछे जाते हैं। पहला लघु उत्तरीय प्रश्न की अगर मैं बात करूं 4 नंबर का, भाषा प्रयोगशाला यानी कि लैंग्वेज लेबोरेटरी आपका इसका ये आपका लॉन्ग मतलब शॉर्ट क्वेश्चन इसमें आया था। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो अभिकर्मिक अनुदेशन, प्रोग्राम्ड इंस्ट्रक्शंस, ये मैंने आपको बताया था, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर करके जाना और ये बिल्कुल आपको देखने को मिला है, ठीक है। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन की बात करते हैं टेलीकॉन्फ्रेंसिंग। टेलीकॉन्फ्रेंसिंग के बारे में आपको बताना था 1 से 1.5 पेज का। और नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन की बात करते हैं शिक्षण के स्तर यानी कि लेवल्स ऑफ टीचिंग भी आपको इसमें बताने थे, ठीक है। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन की बात करें तो 8 नंबर का ब्लूम का वर्गीकरण यानी कि ब्लूम टैक्स टैक्सोनॉमी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, ये मैंने आपको बताया था, ठीक है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन, अभिप्रेरणा के बारे में आपको लिखना था यानी कि मोटिवेशन के बारे में आपको लिखना था, 1 से 1.5 पेज का आप इजीली बना बना कर भी आप लिख सकते थे, ठीक है, अगर आपको नहीं पता था, ठीक है। खोज व्यू रचना यानी कि डिस्कवरी स्ट्रेटेजी के बारे में आपको लिखना था। और नेक्स्ट जो शॉर्ट क्वेश्चन आपका आता है शिक्षण कौशल यानी कि टीचिंग स्किल्स के बारे में आपको लिखना था कि क्या-क्या टीचिंग स्किल्स एक टीचर में होनी चाहिए, 1 से 1.5 पेज का ये भी आपको लिखना था, ठीक है। तो इतना कुछ आप बनाकर भी लिख सकते थे अगर आपको नहीं आता था, ठीक है, बनाकर भी आप अपने आंसर लिख सकते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। सेक्शन सी की बात करते हैं जो कि वेरी शॉर्ट क्वेश्चन इसमें आते हैं, ठीक है। बात करेंगे वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस की। सबसे पहला वेरी शॉर्ट क्वेश्चन जो आपका इसमें है कि इंटरनेट एवं इंट्रानेट में अंतर बताइए, differentiate between internet and intranet, ये मैंने आपको बताया था, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था ये। सूक्ष्म शिक्षण माइक्रो टीचिंग के बारे में भी बताया था, ठीक है। नेक्स्ट वेरी शॉर्ट क्वेश्चन की बात करते हैं शिक्षण की अवस्था यानी कि फेज ऑफ टीचिंग भी मैंने आपको बताया, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। बात करते हैं नेक्स्ट वेरी शॉर्ट क्वेश्चन की, शिक्षण के श्यामपट्ट लेखन कौशल के अवयव क्या हैं, components of black board writing skills of teaching, तो ये भी आपका इसमें वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आया है। बात करते हैं नेक्स्ट वेरी शॉर्ट क्वेश्चन की, टी समूह परीक्षण क्या है, यानी कि टी ग्रुप ट्रेनिंग क्या है, ये भी आपको इसमें बताना था। ये 17 नंबर की वेरी शॉर्ट क्वेश्चन की बात करें तो ईमेल के बारे में आपको बताना था जो कि वेरी शॉर्ट में था, काफ़ी ज़्यादा ईजी था ये। 18 नंबर की बात करें तो कंप्यूटर सहायक अनुदेशन के उपयोग, use of computer assisted instructions, तो ये भी आपका इसमें वेरी शॉर्ट क्वेश्चन इसमें आया था।
Next short question, very short question की बात करते हैं तो मस्तिष्क अनुदेलन व्यू रचना के चार गुण लिखिए, four merits of brainstorming strategy के बारे में भी आपको बताना था। नेक्स्ट वेरी शॉर्ट क्वेश्चन की बात करें तो स्मार्ट कक्षा कक्ष क्या है, स्मार्ट कक्षा स्मार्ट क्लासरूम के बारे में आप अपने आप से बना के लिख सकते थे। स्मार्ट क्लासरूम वही हैं जो ऑनलाइन आजकल चल रही हैं, ठीक है। नेक्स्ट वेरी शॉर्ट क्वेश्चन की बात करें कि कठोर शिल्प एवं कोमल शिल्प में अंतर, differentiate between the hardware and software के बारे में आप बड़े इजीली आप बता सकते थे, काफ़ी ईजी ये वाला भी पेपर था, ठीक है। तो ये आपका था पेपर ट्रिपल टी का, यानी टीचर टीचिंग एंड टेक्नोलॉजी का, जो कि था एमएसयू का पेपर था और जो कि था BEd 1st Year का पेपर, ठीक है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा, जिससे कि आपके पास सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आते रहें, कोई भी वीडियो आपकी बिल्कुल भी मिस नहीं होनी चाहिए, सभी वीडियो को आप एक्सेस कर सकें, इसलिए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। आपके जो एग्ज़ाम है ccsu यूनिवर्सिटी वालों के बच्चों के, वो आपके सात जुलाई से ही आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं, ठीक है। तो अपने एग्ज़ाम सात जुलाई से ही मान के चलिए, और सात जुलाई से आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं, ठीक है। अपनी तैयारी सात जुलाई के हिसाब से ही करिएगा। मन में ये मतलब माइंड में अपने अंदर ये मत रखा कि पोस्टपोन होंगे या ऐसा कुछ होंगे, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। आपके जो एग्जाम है वो सात जुलाई से ही होंगे, ठीक है। तो अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहेगा, खुश रहेगा, अपने घर वालों का ध्यान रखिएगा। थैंक यू, नमस्ते, टाटा, बाय बाय, धन्यवाद।